जशपुर में चुनाव के नजदीक आते ही चुनाव बहिष्कार का सिलसिला भी शुरू हो गया है। अभ्यारण्य के बीच बसे सात गांवों के ग्रामीणों ने बैठक की और बैठक के बाद उन्होंने चुनाव बहिष्कार का फैसला कर लिया। बता दें कि सभी ग्रामीण अभ्यारण्य क्षेत्र में होने की वजह से सड़क निर्माण में बार बार वन विभाग की आपत्ति लगाए जाने से नाराज हैं। सड़क का निर्माण काफी हद तक हो गया, लेकिन चार किलोमीटर तक की सड़क पर वन विभाग के द्वारा आपत्ति लगाए जाने से पिछले पांच सालों से सड़क का निर्माण रुका हुआ है। इससे ग्रामीण काफी परेशान हैं और ग्रामीणों ने चुनाव बहिष्कार का ऐलान कर दिया है। चुनाव में वोट नहीं डालेंगे ग्रामीण।
लोग करीब सात पंचायत के लोग हैं, करीब दस गो गांव पड़ता है सात पंचायत के अंदर में। हजारों पहाड़ी कोरवा, बिरहोर, नगेसिया जाति के आदिवासी जनजाति के लोग यहाँ निवास करते हैं। और हम लोग वर्षों से एक ही मांग रहा है कि हम लोग का जो गैलूंगा से जोराजाम जो बगीचा ब्लॉक मुख्यालय जोड़ता है सड़क, उसके लिए लगातार आंदोलन किए। तो पहले पाँच सात वर्ष पहले आंदोलन किए थे बीजेपी के शासनकाल में, पाँच साल पहले।
पाँच साल पाँच साल पहले।
उस समय डामरीकरण का चौदह किलो चौदह पॉइंट पाँच सौ साढ़े चौदह किलोमीटर स्वीकृत हुआ था सड़क, उसमें दस किलोमीटर डामरीकरण हो गया और चार किलोमीटर जो वन विभाग के दायरे में आता है अभ्यारण्य सेंचुरी के अंदर, उसमें वन विभाग वाले ही स्टे लगा दिए। उसी बात को बोलिएगा।
बताइए क्यों इकट्ठे हुए हैं,
हम लोग वर्षों से आम जनता लोग इस रोड के विषय में कई साल आंदोलन करते करते थक गए। मैं ही बुजुर्ग हो जा रहा हूँ, मैं पचहत्तर साल हो गया चुन देश आज़ाद आज़ाद होते होते हम लोग करते करते मर जाएंगे, उसके बाद रोड बनेगा कि कब बनेगा? अब तो शासन ध्यान ही नहीं दे रहे।
क्या फैसला किए हैं?
हम लोग के की है फैसला।
हम लोग को आने जाने में दिक्कत होता है, इसीलिए हम लोग रोड बनाने के लिए बोल रहे हैं। वर्षों से बोल रहे हैं लेकिन नहीं बन पा रहा है, अधूरा है।
हम लोग इस रोड के लिए मीटिंग किए हैं। ये रोड में हमको बहुत परेशानी होता है और शासन हम लोग को बेवकूफ़ समझता है। शासन द्वारा कोई ध्यान दिया नहीं जाता है। जब वोट आता है उस टाइम वोट मांगते हैं, वोट लेने के बाद में कोई पाँच साल तक ध्यान नहीं देता है। जबकि सच वहाँ विधायक भी आया गया, सब कुछ आए, लेकिन कोई ध्यान नहीं देते हैं।
खबर सूरजपुर से, जहां लोग अब मवेशियों से परेशान हो गए हैं। आवारा मवेशियों से सड़कों पर विचरण से दुर्घटना की स्थिति बनी रहती है और वहीं यातायात भी प्रभावित होता है। कई बार स्थानीय लोगों की शिकायत के बाद भी प्रशासनिक और विभागीय कार्रवाई नहीं की जाती।
देखिए, इसमें जनपद के माध्यम से और नगर पालिका के माध्यम से जो काउ कैचर्स हैं और जो ग्रामीण क्षेत्र है वहाँ पे ग्राम पंचायतों के माध्यम से नियमित रूप से इनको हटाया जाता है और इसमें यही है कि पंचायत के माध्यम से कार्रवाई की जा रही है। पंचायत को पूर्व में भी, नगर पालिका को पूर्व में भी निर्देशित किया गया है और अभी हम पुनः उसको जैसे आपके माध्यम से संज्ञान में आए हम फिर से निर्देशित कर देंगे। यदि ऐसा अभी फिर से बैठने लगी हैं मवेशियाँ तो हम उनको हटा देंगे।
कवर्धा के ग्रामीण क्षेत्र में पशु अस्पतालों की हालत बद से बदतर होती जा रही है। संसाधनों की कमी के चलते चिकित्सा केंद्र में ताला लटका हुआ है। भवन देखरेख के अभाव में खंडहर होते जा रहे हैं। स्थानीय लोग सालों से इसकी मांग कर रहे हैं, लेकिन कोई सुध लेने वाला नहीं है। इसके चलते लोगों को काफी परेशानी हो रही है। पशुओं के बीमार पड़ने पर गाड़ियों में लादकर तीस किलोमीटर दूर पंडरिया या पचास किलोमीटर दूर कवर्धा ले जाना पड़ता है।
लगभग डेढ़ से दो साल से यहाँ पे बंद है और स्टाफ की कमी के नाम से बंद है। हम लोग पंडरिया में कई बार फ़ोन लगा चुके हैं कि यहाँ स्टाफ का व्यवस्था करवाइए करके, लेकिन आज तक यहाँ पे स्टाफ की व्यवस्था नहीं हुआ है। जानवरों को कोई भी समस्या आने पे बिल्कुल कोई प्रकार से यहाँ इलाज नहीं हो पा रहा है। जानवर जानवर जो है वो मर रहे हैं इलाज की कमी के अभाव में। और स्टाफ के लिए शासन प्रशासन से भी हमने इसके लिए शिकायत की है, लेकिन कोई प्रकार से आज तक यहाँ पे व्यवस्था नहीं हो पाई है।
बेमेतरा में पुलिस अधिकारियों के स्थानांतरण का मामला तूल पकड़ता जा रहा है। प्रधान आरक्षक ने विधायक आशीष छावड़ा पर मानसिक प्रताड़ना का गंभीर आरोप लगाया और इस मामले में राज्यपाल को डी जी के नाम ज्ञापन सौंपा और न्यायिक जांच की मांग की। वहीं विधायक ने इसे सिविल सेवा आचरण संहिता का उल्लंघन बताया है।
दो हज़ार तेईस को स्थानांतरण हुआ। स्थानांतरण होने के बाद हम लोग को ये जानकारी हुई कि स्थानांतरण जो है माननीय विधायक महोदय के द्वारा गोपनीय तरीके से झूठा आरोप लगाकर लेटर जारी किया गया है। उसमें हम लोग को लिखा गया है कि आप भ्रष्टाचार कर रहे हैं और टीका टिप्पणी करते हैं करके। तो मेरे द्वारा डी जी पी महोदय को एक आवेदन प्रेषित किया है कि आपके द्वारा ये जब शिकायत मिली तो आपको उसकी जांच करानी थी, जांच कराना था। तो उस दिन से मैं बहुत मानसिक तनाव में हूँ, बहुत परेशान हूँ मैं, परिवार ही परेशान है, ड्यूटी में भी मैं नहीं जा रहा हूँ मैं, और बाकायदा पेमेंट भी मेरा जो है रुका हुआ है। मिसेस और मेरे बच्चे सब परेशान हैं। माँ का एकदम ऑपरेशन हुआ अभी उसका आँख का, और भाई बारह साल हो चुका है गुम इंसान दर्ज है उनका सारंगढ़ थाने में, तो मैं वैसे ही परेशान हूँ मैं।
देखिए, पहली बात तो आरोप पूरा निराधार है, षड्यंत्र की कोई बात नहीं। सरकार का सीधा आदेश है हर हर विभाग में जो अधिकारी काफ़ी लंबे समय से एक जगह में पदस्थ है उनको स्थानांतरण करना, ये तो सतत प्रक्रिया है, ट्रांसफ़र होते रहते हैं, उसमें कहीं कोई वो नहीं है। और ये जो आरोप उन्होंने लगाया ये उनके सेवा आचरण के विपरीत है। मैं उनके बड़े अधिकारियों से, डी जी से और माननीय गृह मंत्री जी से मांग करूंगा कि ऐसे अधिकारियों के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाए जो एक जनप्रतिनिधि के खिलाफ आरोप और सरकार के खिलाफ आरोप लगा रहे हैं।
वहीं कोंडागांव में कोर्ट में तैनात एक आरक्षक ने अपनी ही राइफल से गोली मारकर आत्महत्या कर ली। कोर्ट परिसर से गोली चलने की आवाज आते ही हड़कंप मच गया। घटना की जानकारी लगते ही मौके पर पुलिस और फॉरेंसिक की टीम पहुंची, मामले की जांच की। बीती रात जवान ड्यूटी कर घर गया था।
कोर्ट परिसर में आरक्षक क्रमांक आठ सौ दो जितेंद्र पटेल है, उसकी कोर्ट में, परिवार न्यायालय कोर्ट में गार्ड ड्यूटी थी। आज वो दस बजे गार्ड ड्यूटी के लिए लगभग साढ़े नौ बजे पहुंच गया था। उसके साथी जवान ने बताया कि वो जैसे ही ड्यूटी के लिए आने वाला था उससे पहले रूम गया और रूम जाने के बाद वह अपने एस एल आर जो राइफल थी उससे उसने अपने आप को गोली लगा ली, गोली मार ली। प्रथम दृष्टया मामला आत्महत्या का प्रतीत हो रहा है और जिस पर एफ एस एल की टीम मौके पर पहुंच गई है। घटनास्थल की बारीकी से जांच की जा रही है और इसके बाद pm के बाद ही स्पष्ट निष्कर्ष के तौर पे कहा जा पाएगा।